वेलकम टू श्टेप अपाईए स्वगत है आप सभी लोगों का दर इंडियन एक्सप्रेस के एडिटो एल डिसकेशन में आज है चार अप्रेल दो हज़र उन्नीस तो सबसे पहले इंडेक्स देख लेते हैं कि आज हमें क्या-क्या डिसकस करना है एक important quotation होगा ऐसे के लिए कुछ important articles तर इंडियन एक्सप्रेस से पहला article ड्रेगन एलेफंट टैंगो इंडिया चैनल रिलेशन्स के बारे में है ये article दूसरा article bond of secrecy कले का article हमने electoral bond पर छोड़ा था important article था तो मिस तो नहीं कर सकते उसे आज हम डिसकस करेंगे तीसरा article the politics of information RTI के बारे में रैट्ट इंफर्मेशन एक के बारे में article है सारी बाते महतपूर नहीं कुछ बाते महतपूर है जिन पर चर्चा करेंगे एक interview का question लेंगे तैयारी complete करने के लिए और कुछ questions means के भी होंगी जिससे कि आप means के practice कर सकें देख लिजी कौन सा article कहां पर है यह political article है important नहीं है यह article बताता है कि तर्की के जो president है Erdogan उनकी party की अंकारा जो की वहां की capital है उसमें defeat होई है वहां के elections में तर्की specific article है that two political eliminate कर दीजी यह article पर elections contest कर रहे हैं लेकिन यह अभी भी एक political promise ही मातर है Congress party सत्ता में आती है elections जीत कर उसके बाद वो इस scheme को implement करते हैं तो यह scheme मायले महत्तपूर्ण होगी अभी नहीं है तो अभी तो हम इसे discuss नहीं करेंगे यह article right to information act के बारे में है important है विस्तार से चर्चा करेंगे आगे बढ़ते हैं important quotation विनोबा भावे जी का when I think is true there is no need to use any argument to substantiate it अगर कोई चीज सही है तो वो सही है उसको जबरदस्ती प्रूफ करने के लिए argument देने के आवशकता है नहीं तो statement का इस्तिमाल अपनी समझ अपनी जरूत के इस आप से कर सकते है important information personal guidance program के लिए आप इस institution को अप्रोच कर सकते हैं एक coach मिलेंगे आपको job की तयारी करवाएंगे time management करवाएंगे writing practice करवाएंगे वो आपका regular basis पर test भी लेंगे supervision करेंगे target देकर self study करवाएंगे तो काफी अच्छी हो जाती है आपकी तयारी अगर आप coach के अंदर में तयारी कर रहे हैं तो यह contact number है जिस पर आप contact कर सकते हैं further details के लिए पहला article dragon elephant tango paper 200 topic को जोड़िए इंडिया and its neighborhood relations वाले topic से आईए बात करते हैं देखिए यह writer लिखा गया है चाइना के जो ambassador है इंडिया में उनके द्वारा तो वो कहते हैं कि उनके opinion में चाइना इंडिया के जो relations है वो चार phases में divided रहे हैं पहला phase was honeymoon period जिसमें पांच peaceful coexistence के principles आये थे उस समय के जो premier थे पारला नहरू जी उन्होंने बांगडूं कांफरेंस में मुलाकात की बातचीत की 1905 में इंडोनेशिया में जो हुआ था जिसने नायम के स्थापना के लिए एक बेस भी तैयार किया था तो वो काफ़ी अच्छा period था relations काफ़ी अच्छे चल रहे थे second phase जब एक border conflict वो 1962 में चाइना ने इंडिया के उपर attack किया उसके बाद relations बिल्कुल खराब हो गया उस period को वो कहते हैं frozen period ये period चला 1962 से लेकि 1990 तक period का time में आपको बताता जाता हूँ जो पहला phase था वो 1949 से 1962 दूसरा phase ये जो यहाँ पर बताया गया है 1962 से 1990 ये second phase था जिसमें relations काफी frozen रहे खराब र में उसके बाद जो उस समय के चेर्मेंन थे माउ जदॉंग उन्होंने हाथ मिलाया ब्रजेश मिस्टा से जो समय एंडिया से चाइना के लिए उन्होंने कहा कि अब समय आ गया है कि हम relations को सही करें दोबारा दोस्त बने 1988 में हमारे उस समय के जो प्राइम मिस्टर राजीव गांधी जी थे उन्होंने एक आइसब्रेकिंग विजिट की चाइना की उसके बाद रिलेक्शन से ब्रूव होना शुरू होते हैं थार्ड फेस था 1990 से 17 नेशनल कॉंग्रेस सक्का समय 17 नेशनल कॉंग्रेस को 2007 में आयो जित किया गया था जो 2012 तक चला हुज इंताओ सत्ता में आये थे तो जो थर्ड फेस था वो 1990 से 1990 से 2012 के बीच का था इसे recovery period कहा गया यहाँ पर मैंने लिखा नहीं है आप समझ लीजिए इसे recovery period तो तीन पीरड अभी हमने देख लिए है चोथा period 2012 से अभी तक का है इसे वो कहते है acceleration period जिसमें relations को लगातार आगे बढ़ाने का प् तो चार फेसे मैंने आपको बताए उनीस सो उन्चास से उनीस सो बासट हनीमून पीरिड उनीस सो बासट से उनीस सो नबबे फ्रोजन पीरिड उनीस सो नबबे से 2012 recovery period उनीस सो बार से नाव acceleration period आप इस classification का इस्तिमाल answers में भी कर सकते हैं यह कहते हैं पास में जो कुछ हुआ उसके basis पर हम कुछ observations बना सकते हैं इंडिया चैनल relations के बारे में 6 observations बताए गये हैं जिनके बारे मैं आपको बताऊंगा पहला observation यह है कि इंडिया चैनल लगातार प्रयास कर रहा है कि relations को और बहतर किया जाए हालां कि बीच बीच में conflicts होते हैं लेकिन हम उन्हें avoid करकर आगे ups and downs हमने रेखे हैं still हमने friendly cooperation को आगे बढ़ाया है और friendly cooperation हमारा general trend रहा है यह दूसरा observation तीसरा observation यह है कि people to people जो exchange है वो एक adhesive गोन की तरह काम करता है इंडिया चैना के bilateral relations के बीच में 1981 में मांट के लाश और लेक मांसरोवर जो की तिबबत में है चाइना में उसके pilgrimage को resume किया ग योगा डाजलिंग टी बॉलिवुड यह काफी पसंद किये जाते हैं Chinese youngsters के बीच में यूनान मिंजू University यह इंडिया के बाहर पहली ऐसी university है जो कि योगा में master's degree provide करवाती है जो चौथा observation है वो यह है कि pragmatic cooperation बहुत ही महतपूर चीज रही है इंडिया और चाइना के बीच में चाइना इंडिया का अभी भी largest trading partner है जिसकी वर्थ 2018 में 95.5 billion डॉलर की रही वर्तमान में रखवा कि 1000 से ज़्यादा companies इंडिया में business कर रही हैं इंडिया और चाइना के जो Chinese mobile phone brands हैं Xiaomi, Vivo, Oppo वो इंडिया के आधा से ज़्यादा जो mobile market हैं उसको capture करके रखते हैं Nescom, the National Association of Software and Services Companies of India जो की इंडिया की Nescom है उन्होंने तीन IT corridors डैलिया, गोईजाओ और यूजाओ में establish कर रखे हैं जो की चाइना में हैं तो इस तरीके हम देख रहे हैं कि observation में की कैसे developments हमने देखे हैं दोनों countries के बीच में cooperation के field में पांचा observation यह है कि multilateral cooperation बहुत जरूरी है जो की एक growth point है चाइना और इंडिया लगवख वैसी समस्याएं face कर रहे हैं जैसी चाइना में है वैसी इंडिया में जैसी इंडिया में वैसी चाइना में हम चाहते हैं कि लोगों के लिए livelihood के ज़्यादा options हो हम एक ऐसे critical stage पर हैं जहां कि दोनों देख reforms को और बहतर कर रहे हैं modernization process को आगे बढ़ा रहे हैं इसके लिए में एक favorable external environment चाहिए जिसके लिए ज़रूरी है कि multi lateral organizations अच्छे से काम करें जैसे कि RIC, BRICS, SCO और Z20 बाकी सब तो आप जानते ही है RIC, Russia, India, China एक forum है जिस पर तीनों देश मिलके बात करते हैं चाइना और इंडिया common interest share करते हैं globalization को promote करने में और protectionism को oppose करने में छठा observation यह है कि अपने differences को manage करने के दौरान जो differences को manage करने का mechanism है वो एक stabilizer की तरह काम करता है वैसे तो time time पर इंडिया चाइना के बीच में problems होती रहती है negative list में कुछ historical बाते भी है जैसे कि border dispute या दलाई लामा का इंडिया में आकर बस जाना लेकिन अभी भी कुछ अन्य मुद्दे भी है जैसे कि United Nations Security Council का 1267 जो proposal है उसे block करना चाइना के द्वारा कुछ third party factors भी है जो कि इंडिया चाइना relations को प्रभावित करते हैं लाइक पाकिस्तान, United States और South Asia लेकिन फिर भी चाइना और इंडिया ने successfully अपनी issues को past में भी resolve किया जिसे तिब्बत और सिक्किम के मुद्दों को consultation और dialogue के basis पर resolve किया गया है और हम इन मुद्दों को भी resolve कर सकते हैं ऐसा इनका मानना है चाइना और इंडिया अभी 2020 में 17th anniversary celebrate करेंगे अपनी diplomatic relations की रेटर कहते हैं कि वो बिलीव करते हैं कि जो दो इंसेंट civilization हैं उनके पास ability भी है और wisdom भी है कि वो रास्ते निकाल सकते हैं कि वो कैसे दो बहुत ही महतपूर neighboring countries बन सकते हैं जिसे हम जहां पर हम एक dragon elephant tango देख पाएंगे tango is a kind of dual dance couple dance जो आपने कई बार movies वगएरा में देखा भी होगा इसका origin argentina से है तो एक ऐसा imagination कर रहे हैं कि dragon और elephant एक साथ dance कर रहे हैं और हम एक Asian century का निर्मार कर पाएंगे जिसे lead करेंगे India और China तो ये पूरा article हमने यहां पर देखा question means के लिए critically examine the effectiveness and ability of India and China to address the critical issues between them दोस्ता सब्दों में question को reply करिए अगला article देखते हैं bonds of secrecy पेपटू से topic को जोड़िए important respect of governance, transparency and accountability वाले section से सबसे पहले तो ये देख लीजिए कि electoral bonds काम कैसे करते हैं कुछ notified banks को चुना जाता है जो electoral bonds को issue करते हैं एक donor या buyer वो जाता है और कुछ जो भी वो पैसे pay करना चाहता है किसी प्रटकर पार्टी को उसका भुकतान वो bank में check या digital payment के जरीए करता है और electoral bond खरीद लेता है electoral bond वो वेक्ती अपनी मरजी से किसी party को दे सकता है एक specified time frame में इसका 30 days 45 days का time period होता है जिसमें उन्हें देना होता है इस bond को इसमें को interest rate वगएरा नहीं मिलता है और इस bond पर उनका नाम नहीं होता केवल एक serial number होता है इससे ये पता नहीं लगाया जा सकता है कि आखिर ये bond कि इसने खरीदा है या प्रड़कर पार्टी को किस ने दिया है पार्टी उस bond को सीधा bank account में अपने deposit कर देती है वो पैसे उनके account में आ जाते हैं तो यह एक बात महतपूर्ण है जो आपने देखा होगा कि कि किस वेक्ती ने उस bond को खरीदा है इस बात का अंदाजा नहीं गए हैं यह bonds का mechanism 2017 में सुरू किया गया था एक finance bill के जरिए example के तौर पर जो section मतब इसमें एक amendment किया गया था RBI Act में जो RBI Act 1924 है उसके section 31 में amendment करके clause 3 जोड़ा गया था जिसने electoral bond के इस mechanism को अलाओ किया यह जो amendment था इसे एक money bill के तवर पर propose किया गया था जबकि समझने वाली इसे बात यह है कि RBI Act खुद money bill नहीं था तो यह contradiction वाला मुद्दा है कि क्या किसी ऐसे कानून को या किसी एक ऐसे कानून में जो कि खुद money bill नहीं था amendment करते वक्त money bill की तरह प्रपोस किया जाएगा तो यह तो controversial मुद्दा है कि जब RBI Act money bill नहीं था तो amendment कैसे money bill के तौर पर propose किया गया लेकिन हम इस मुद्द्य को जियों कात्यों छोड़ देते हैं उस पर नहीं जाते क्योंकि हमारा मुद्दा कुछ और है हम तो electoral bond की बात कर रहे हैं ये bill money bill था या नहीं था हम इस पर थोड़ी बात कर रहे हैं दो देखिए इस bond का एक measure objective ये था कि जो donor की identity है political funding जो क अपने मेंबर से फीज से कभी पूरा नहीं कर सकते। इसलिए वो अपने इस खर्चे के रिए कॉर्परेट्स पर डिपेंड करते हैं जो बहुत बड़ी मात्रा में पैसे उन्हें पे करते हैं। ज़्यादा तर ये पैसे ब्लैक मनी हुआ करते हैं जो प्लरकर पार्टीज और जो ये इंकम लेते हैं मतलब जो फंडिंग लेते हैं उन्हें कोई इंकम टेक्स पे नहीं करना पड़ता और जो डोनर्स होते हैं वो भी इस आधार पर एक्जेंप्शन क्लेम करते हैं कुल मिलाकर ये जो डोनेशन इतनी बड़ी मात्रा में दिया जाता है वो अनकाउंटेड होता है हम देख रहे हैं कि एक और तो बहुत इस आधार पर आप कह सकते हैं कि हर इलेक्शन में एक बहुत बड़ी मात्रा में हमारी एकॉनमी में ब्लैक मनी एड हो जाती है लेकिन जब इप लड़कर पार्टी इस ब्लैक मनी के सारे इलेक्शन लड़ रहे होते हैं तो वो ये वादा करना नहीं बूलते कि जब वो आएंगे तो ब्लैक मनी खतम कर देंगे इलेक्टरल बॉन्ड को कंसीव किया गया था ताकि डोनर की आइडेंटिटी को सीक्रेट रखा जा सके इसलिए जो बायर होता है उसका नाम उस बॉन्ड पर नहीं होता पार्टी वाई को इस बात की जानकारी है पार्टी वाई सत्ता में आ जाती है तो पार्टी एक हित खत्रे में हो जाएंगे तो उसके हितों को सुरक्षित रखने के लिए प्रावधान किया गया था लेकिन practical बात ये है कि जो पार्टी सत्ता में होगी उसके लिए इस information को access करना बहुत आसान होगा इस anonymity को ensure करने के लिए ये कहा गया था कि किसी भी authority को किसी भी condition में ये नहीं बताया जाएगा कि किसने कौन सा bond खरीदा है लेकिन practical बात ये है कि political party तो आराम से इस information को avail कर सकती है तो मुद्दा ये होगा कि जो opposition में होंगे उनके लिए बड़ा मुश्किल होगा fund को access कर पाना जबकि जो ruling party है वो बड़े आराम से fund को access कर लेगी तो मिसारहाल पर कह सकते हैं कि दो objective रहे electoral bond के दूनों objectives noted नहीं है मतलब ये तो writer का opinion है वो अपने हिसाब से बता रहे है पहला तो जो secrecy है उसे maintain किया जाए donor की ये तो genuine है ये genuine objective है दूसरा objective writer अपनी और से बता रहे है कि जो ruling party है वो जदा जदा donation avail कर सके और opposition party इसको कुछ भी ना मिले तो ये उनका opinion है ये इस electoral bond का genuine objective नहीं है देखे मुद्धा ये है कि कोई ऐसा प्रावधान जो कि transparency को खतम करता हो उसके लिए कानून नहीं बनाया जाना चाहिए क्योंकि ये democratic public policy का बहुत ही fundamental aspect है legislature confidentiality provide करवा सकते हैं किसी state secret को जो जरूरी हो हमाई national interest में हो public interest में हो आप से crazy दे सकते हैं उसे कोई कानून बना कर लेकिन political funding को ये गलत है क्योंकि यहाँ पे state involved नहीं है यहाँ पे तो private individuals और private companies involved है इससे कोई public interest भी सरव नहीं हो रहा है in fact public interest खत्रे में ही पढ़ रहा है section 29 का जो clause C है RPA Act 1951 का वो ये कहता है कि हर political party election commission को उन्होंने जो खर्चा किया है उसका report सौपेंगे उसमें वो ये बताएंगे कि अगर किसी व्यक्ति ने 20,000 से जादा उन्हें fund किया है तो वो कौन है लेकिन electoral bond के आने के बाद ये compression भी खतम कर दिया गया है क्योंकि अब तो नाम ही नहीं रहेगा bond पर तो कैसे पताएंगे कि पैसे किस ने दिया है तो ये काफी गलत अप्रोच है writer का ऐसा मानना है conclusion में बुला गया है कि जो amendment किया गया है section 29 clause C में ये public policy जो transparency किया उसके खिलाफ है इसी लिए unconstitutional declare किया जाना चाहिए RTI 1.2005 declare करता है कि democracy के लिए जरूरी है कि citizens जो हैं वो informed हो और information को विल करने में transparency हो उसके वाद writer अपना opinion देते हैं कि कोई भी executive act जो कि transparency को खतम करता है उसे anti-democratic और public interest के खिलाफ माना जाना चाहिए तो ये पूरा article हमने देखा question for means critically examine the effectiveness of electoral bonds in ensuring transparent political funding alternatives भी suggest करने आपको दोसों सब्दों में देखते हैं अगला article The politics of information पेपर 2 से topic को जोड़िए important aspect of governance, transparency and accountability सबसे पहले RTI 1 के बारे में जाहिए इसे 2005 में लगू किया गया था बनाया गया था जहां पर लोगों को अधिकार दिया गया कि वो public authorities से information अवेल कर सकते हैं ये एक fundamental democratic right है और ये एक human right है जो कि हर वेक्ति के लिए बहुत जरूरी है वेक्ति की freedom of speech and expression बनी रहे है इसलिए ज़रूरी है कि उसे right to information मिले ये एक fundamental right है fundamental right क्यों है fundamental right कहां है article 19 sub clause A के तहत right to speech and expression दिया गया है उसमें right to information भी आता है अगर आपके पास सोचने और बोलने का अधिकार है तो आपके पास ये भी अधिकार होना चाहिए कि आप चीजों को जाने अगर आपको कुछ पता ही नहीं है तो फिर आप कैसे बोलेंगे ये article 21 का भी पार्ट है right to life and liberty आजादी है आपके पास कुछ भी जानने की तो इस लिहाद से ये बहुत ही महत्तपूर अधिकार है article पे चलते हैं designing using and evaluating information system information system कैसा होना चाहिए उसका design use और evaluation कैसा होना चाहिए ये तो इस बात पर depend करता है कि आप इस पूरे मुद्धे को किस perception से देख रहे हैं किस perspective से देख रहे हैं information system जो social economic transformation को strengthen करे strong करे वहाँ पर active public participation जरूर होना चाहिए लोगों का participation जरूर होना चाहिए जो digital tool है उन्होंने लोगों को इस पूरे system से कहीं न कहीं दूर कर दिया है उदारन के तौर पे मनरेगा मनरेगा में जो लोग काम करते हैं वो primary producer है information के लिए लेकिन इस पूरे information system में उनका कहीं कोई participation नहीं होता आज एक individual पुरी तरीके से transparent estate के लिए भी और market के लिए भी राज जी आपके बारे में सब कुछ जानता है आधार इसका बहुत ही powerful example है वो आपके fingers prints को भी जानते हैं लेकिन आप सरकार के बारे में क्या जानते हैं rural workers, pensioners को compelled किया गया कि वो खुद को आधार से link करें बिना उनकी explicit consent के right information campaign ने काफी लंबे समय से जनता information system के demand की है जनता information system से मारा मतलब एक ऐसे information system से है जहाँ पर लोगों का involvement हो जनता का involvement हो और काफी सालों के practices से हमें ये पता भी चला है समझ में भी आता है कि main users का involvement बहुत ज़रूरी है इस पूरे information cycle में information को collect करना collide करना, disclose करना इन सभी में लोगों का involvement हो ये बहुत जरूरी है इस जिसा में काफी कुछ किया भी गया है जिसके बाद courses की गई कि सिरी को practice में लाया जाए उदारन के तौर पे DOIT यानि के Department of Information Technology और अजस्थान सरकार ने एक consortium के साथ engagement किया ये consortium एक civil society organization का था जो काम कर रहे थे कई सारे issues पर लाइक मंदेगा, राशन कार्ड, land rights, mining, education, health पिछले कई सालों से जिसा में काम कर रहे थे उनके साथ एक collision किया गया वो एक digital dialogue और इस करवाते थे इस digital dialogue में लोगों के पास एक platform होता था कि वहाँ पर वो suggestion दे सकते है कि information system में क्या कमिया है उसे कैसे दूर किया जा सकता है उसके बाद एक single window portal भी तैयार किया गया जन सूचना portal जिसके जरिए gram पंचायत और word level schemes जो है उनके बारे में information लोगों को दी जा रही है और इन पूरी schemes को develop करने में लोगों के involvement को ensure किया गया है और एक people centric monetic system भी ensure किया गया है section 4 clause 2 जो है RTI act का वो ये कहता है कि जो authorities हैं उन्हें सू मोटो यानि खुद से ही समय समय पर regular intervals पे लोगों को information provide करवानी चाहिए ताकि उनके पास बहुत कम scope हो RTI deal के question पूछने का अगर उन्हें regular information मिलती रहेगी तो आखिर वो क्यों बार-बार RTI deal के question पूछेंगे तो उन्हें चाहिए कि वो अपने इस legal commitment से पीछे ना हटे और regular intervals पे लोगों को information दी जाती रहे conclusion में कहते हैं कि एगर हम चाहते हैं कि एक जनता information system तयार किया जाए तो हमें तीन building blocks पर ध्यान देना होगा पहला तो जो user group या affected communities हैं उन्हें compulsory पूरे process में involved करना होगा दूसरा information की access administrators और लोगों के लिए equally होनी चाहिए थोड़ा सा controversial है ये कहते हैं कि administrative login भी नहीं होना चाहिए सभी के लिए equally किसी भी department के information को access करना आसान होना चाहिए तीसरी बात के priorities इस बात को दी जानी चाहिए कि हम एक ऐसा system create करें information का जो कि democratic participation को ensure करे और accountability को बढ़ावा दे तो ये पूरा article हमने यहाँ पर देखा एक interview का question आपके सामने है क्या आप बिलीव करते हैं कि past में जो हमारा undocumented past था industrial civilization के पहले का past आप माल लीजिए वो एक undocumented past है तो उस समय आज से भी ज़्यादा advanced technologies exist करती थी क्या आप ऐसा बिलीव करते हैं ये important topic है because Indian Science Congress में भी इस मुद्दे को काफी highlight किया गया था कि past में बहुत बड़ीवेट technologies थी पुस्पक विमान was a kind of aeroplane internet हुआ करता था और communication के measures होते थे atom bomb हुआ करता था in kind of brahmas तो ऐसे बाते की जाती हैं बट क्या आप भी इस पर भरोसा करते हैं देखे there was a debate एक debate चल रही थी कुछ लोगों के बीच में general debate थी usually I do not like to involve in kind of debate which does not have any relevant substance तो वो debate actually में irrelevant बातों पर ही चल रही थी but suddenly इस मुद्दे पर बात सुरू हो गई कि past में कौन कौन सी technologies exist कर रही थी कुछ लोग इसका समर्थन कर रहे थे कुछ लोग इसका विरोध कर रहे थे I usually keep quiet and listen to in such a debate मैं ऐसी debates में सुनना प्रिफर करता हूँ बजाए इसके कि मैं involved हूँ और कुछ बोलूँ तो मैं सुन रहा था बातों को जो लोग कर रहे थे बाकी सारी बाते तो इधर उधर की ही चल रही थी बट एक विक्ति ने एक argument दिया जिसमें थोड़ा सा substance था कुछ relevancy थी उस विक्ति ने क्या बात कही वो मैं आपको बताना चाहूँगा उस विक्ति ने बात कही उस विक्ति ने जो बात बताई वो ये थी कि हम में से कितने ऐसे लोग हैं जो ये जानते हैं कि internet कैसे काम करता है how many of us know कि अगर हम से कह दिया जाए कि आप खुदी से सारा material कलेक करकर एक fan बना दीजी जो हवा दे सके बड़ी सामाने सीचीजे ना हम सभी लोगों के घरों में होती है लेकिन क्या हम और आप जानते हैं कि ये fan कैसे बनता है और कैसे काम करता है how many people are there in the world how many people are there in the world जो ये जानते हैं कि atom bomb कैसे बनता है और हम में से कितने लोग ऐसे हैं जो जानते हैं कि aeroplane कैसे बनता है जो हवा में उड़ सकता है helicopters कैसे बनते है suppose करी कोई massive destruction हो जैसा कि 2012 Hollywood movie में दिखाया गया हाला कि वहाँ पे तो कुछ selected लोगों को बना सकें तो उनके लिए और उनके आने वाली पीडियों के लिए या उनके आने वाली पीडियों के लिए ये सारी बाते एक imaginary बाते होंगी जो कभी exist ही नहीं करती थी क्योंकि उनके लिए development फिर से start होगा industrial civilization कैसे collapse की थी किसी को नहीं पता है सब guess लगाते हैं कैसे collapse की थी तो अगर उसके पहले कुछ ऐसा exist करता भी था और उसके पहले कि civilization suddenly किसी करण से collapse कर गई और ऐसे intellectuals जो इन चीजों के बारे में जानते थे वो किसी करण रवस खतम हो गए नहीं रह गए या अपनी इस information को आगी की पुरी को अग्जिस्ट करती थी यह सिर्फ एक व्यक्ति का विचार है और मैं चाहता हूँ कि आप भी इस पर अपना विचार व्यक्त करें वो positive हो सकता है negative हो सकता है यह बकवास की बात हो सकती है या फिर logical बात हो सकती है आप अपना विचार comment box में दें कम से कम विचार जरूर दे ये हमारा सेशन यहाँ पर समाप्त होता है थैक्स वाचिंग दिस्केशन